अध्यायतीन कर्म योग अर्जुन ने कहा ए जनार्दन ए केशव यदि आप बुद्धी को सकाम कर्म से श्रेश समझते हैं तो फिर आप मुझे इस घोर युद्ध में क्यों लगाना चाहते हैं? आपके व्या मिश्रित उपदेशों से मेरी मुद्धी मोहित हो रही है अत्यक्रपा करके निश्च्य पूबब मुझे बताएं कि इन में से मेरे लिए सरवादिक श्रयस कर क्या होगा? श्री भगवान ने कहा ये निश्पाप अर्जुन मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आत्म साक्षाथकार का प्रयत्म करने वाले दो प्रकार के पुरुष होते हैं कुछ इसे ज्ञान योग द्वारा समझने का प्रयत्म करते हैं तो कुछ भक्ती में सेवा के द्वारा ना तो कर्म से विमुख होकर कोई कर्मफल से छुटकारा पा सकता है और ना केवल सम्याद से सिध्धी प्राप्त की जा सकती है तर तो एक जट्टी को प्रक्रती से अर्जित गुणों के अनुसार विवश होकर कर्म करना पड़ता है हता हय कोई भी एक शन भर के लिए भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता जो कर्मेंद्रियों को वश میں तो करता है इंतु जिसका मन इंद्रिय विशयों का चिंदन करता रहता है वह निष्चित रूप से स्वें को धोखा देता है और मिच्छाचारी कहलाता है दूसरी और यदि कोई निष्ठावान लक्ती अपने मन के द्वारा कर्मेंद्रियों को वश में करने का प्रयत्न करता है और बिना किसी आसक्ती के कर्म योग प्रारंब करता है तो वह अति उत्कृष्ट है अपना नियत कर्म करो क्योंकि कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रिष्ट है कर्म के बिना तो शरिर निर्वाद ही नहीं हो सकता श्री विष्ण के लिए यग्या रूप में कर्म करना चाहिए अन्यता कर्म के द्वारा इस भौतिक जगत में बंधन उत्पन होता है अतहे हे कुंति पुत्र उनकी प्रसंदता के लिए अपने नियत कर्म करो इस तरहे तुम बंधन से सदा मुक्त रहोगे। स्रश्टी के प्रारंग में समस्त प्राणियों के स्वामी ने विष्णों के लिए यग्य सहित मनुष्यों तथा देवताओं के संत्तियों को रचा और उनसे कहा तुम इस यग्य से सुखी रहो क्योंकि इसके करने से तुमें सुख पूर्वक रहने तथा मुक्ती प्राप्त करने के लिए समस्त वानशित वस्तूें प्राप्ट हो सकेंगे यज्ज्ञों के द्वारा प्रसन्द होकर देवता तुम्हें भी प्रसन्द करेंगे और इस कर है मनुश्यों तथा देवताओं के मत्य सहयोग से सबों को संपनता प्राप्त होगी जीवन की विभिन आवशक्ताओं की पूर्टी करने वाले विभिन देवता यज्य संपन्न होने पर प्रसन होकर तुम्हारी सारी आवशक्ताओं की पूर्टी करेंगे जिन्तु जो इनुकोहारों को देवताओं का अर्पित की ये बिना भोगता है वह निश्चित रूप से चोर है भगवान के भक्त सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाते हैं क्योंकि वे यग्य में अर्पित की ये भोजन प्रसाद को ही खाते हैं अन्यलोग वे अपने इंद्रिय सुख के लिए भोजन बनाते हैं वे निश्चित रूप से पाप खाते हैं सारे प्राणी अनपराश्रित हैं जो वर्षा से उत्पन होता है वर्षा यग्न संपन करने से होती है और यग्य नियत कर्मों से उत्पन होता है वेदों में नियमित कर्मों का विधान है और ये वेज साक्षाथ श्री भगवान से प्रकट हुए है फलतह सर्व्यापी ब्रह्म यग्य कर्मों में सदा इस्थित रहता है ये प्रियर्जुन जो मानव जीवन में इस प्रकार वेदों द्वारा इस्थापित यग्य चक्र का कालन नहीं करता वे निश्चछा ही पाप में जीवन व्यतित करता है ऐसा व्यक्ति केवर इंद्रियों की तुष्टि के लिए वियर्थ ही जीवित रहता है इंटु जो व्यक्ति आत्मा में ही आनंद लेता है तसा जिसका जीवन आत्म साख्षातकार युक्त है और जो अप में नियत कर्मों को करने की आवशक्ता रह जाती है न ऐसा कर्म ना करने का कोई कारण ही रह जाता है उसे किसी अन्य जीव पर निर्वर रहने की आवशक्ता भी नहीं रह जाती अधर कर्म पर में आसक्त हुए बिना मनुष्य को अपना कर्तव समझ कर निरंतर कर्म करते रहना चाहिए क्योंकि अनासक्त होकर कर्म करने से उसे परब्रम की प्राप्ती होती है जनक जैसे राजाओं ने खेवल नियत कर्मों को करने से ही सिद्धी प्राप्त की अतै सामान ये जनों को शिक्षित करने की दरश्टी से तुम्हे कर्म करना चाहिए महापुरुष जो जो आचरण करता है सामान में विक्ति उसी का अनुस्वरण करते हैं वह अपने अनुसरणी ये कारें से जो आदर्श तत्तुत करता है समकून विश्व उसका अनुसरण करता है। ये प्रथा पुत्र तीनों लोकों में मेरे लिए कोई भी कर्म नियत नहीं है। न मुझे किसी वस्तु का आभाव है और ना आवशक्ता ही है। तो भी मैं नियत कर्म करने में तत्पर रहता हूं। क्योंकि यदि मैं नियत कर्मों को सावधानी पूर वक्त न करूं तो हे पार्थ ये निश्चित है कि सारे मनुश्य मेरे पत्का ही अनुगमन करेंगे। यदि मैं नियत कर्म ना करूं तो ये सारे लोग नश्ट हो जाएंगे, तब मैं अवांचित जन समुदाय को उत्पन करने का कारण हो जाऊंगा और इस तरह संपूर्ण प्राणियों की शांती का विनाशक बनूंगा जिस प्रकार अग्यानी जन फल्किया सक्ती से कारे करते हैं, उसी तरह विद्वान जनों को चाहिए कि वे लोगों को उचित पत्फ पर ले जाने के लिए अनासक्त रहकर कारे करें विद्वान व्यक्ति को चाहिए कि रह सकाम कर्मों में आसक्त अज्यानी पुरुशों को कर्म करने से रोके नहीं थाकि उनके मन विच्रित न हो अपितु भक्ती भाव से कर्म करते हुए रह उन्हें सभी प्रकार के कार्यों में लगाएं जिससे कृष्ण भावनम्रत का प्रमिक विकास हो जीवात्म अहंकार के प्रभाव से मोग्रस्त होकर अपने आपको समस्त कर्मों का करता मान बैठता है जबकी वास्तम में वे प्रकारकी के तीनों गुणों ध्वारस संपन्न की जाते हैं ए महाबाहो भक्ती भाव में कर्म तथा सकाम कर्म के भेत को भली भाती जानते हुए जो परंसत्य को जानने वाला है वह कभी भी अपने आप को इंड्रियों में तथा इंड्रिय तिर्थी में नहीं लगा था माया के गुणों से मोगरस्त होने पर अग्यानी पुर्श पूर्ण तया भोतिक कार्यों में सलगन रहकर उनमें आसकत हो जाते हैं जब जब उनके ये कार्य उनमें ग्याना भाव के कारण अधम होते हैं किम तु ग्यानी को चाहिए कि उन्हें विचलित ना करें अतहे अरजुन अपने सारे कार्यों को मुझ में समर्पित करके मेरे पूर्ण ग्यान से युटत होकर लाग किया कांशा से रहित सामित्य के किसी दावे के बिना तथा आलस्य से रहित होकर युद्ध करो जो व्यक्ति मेरे आलेशों के निसार अपना कर्टब्र करते रहते हैं और ईश्या रहित होकर इस उपदेश का शद्धा पूर्वक पालन करते हैं वे सकाम कर्मों के बंधन से मुप्त हो जाते हैं तिन्तु जो इश्या वर्ष इन उपदेशों की उपएक्षा करते हैं और इनका पालन नहीं करते उन्हें समस्त ग्यान से रहित लिख भमित तथा सिद्धी के प्रयासों में नश्ट भष्ट समझना चाहिए जानी पुरिष भी अपनी प्रकृती के अनुसार कारे करता है क्योंकि सभी प्राणी तीनों गुणों से प्राप्त अपनी प्रकृती का ही अनुसारन करते हैं भला दमन से क्या हो सकता है प्रत्की एक इंद्रिये तथा उसके विशय से सम्मंदित राग द्वेश को विवस्तित करने के नियम होते हैं मनुष्य को ऐसे राग तथा द्वेश के वशिभूत नहीं होना चाहिए क्योंकि ये आत्म साक्षात्तार के मार्ग में अब रूधक है अपने नियत कर्मों को दोश्कून धंग से संपन करना भी अन्य के कर्मों को भली भाती करने से श्रयत्कर है सुईय कर्मों को करते हुए मरना पर आये कर्मों में प्रवृत्त होने की अपेक्षा श्रेश्तर है क्योंकि अन्य किसी के मार का अनुसरन भयावे होता है अर्जुन ने कहा ये गृष्णिवंशी मनुष्य न चाहते हुए भी पाप कर्मों के लिए प्रेरित क्यों होता है ऐसा लगता है कि उसे बलपूर्वकुन में लगाया जा रहा हो श्री भगवान ने कहा ये अर्जुन इसका कारण रजोगुन के संपर्ख से उत्पन काम है जो बाद में क्रोज का रुद्धारन करता है और जो इस संसार का सरुभक्षी पापी शत्रु है जिस प्रकार अदमी धुए से दर्पन धूल से अत्वा भ्रून गरबाशय से आवर रहता है इस प्रकार ज्यान में जिवात्मा की शुद्ध चेतना उसके काम रूपे नित्यशत्रु से धकी रहती है जो कभी भी तुष्ट नहीं होता और अद्मी के समान जलता रहता है पिंद्रियां मन तथा बुद्धी इस काम के निवास स्थान है इनके द्वारा यह काम जीवात्मा के वास्तवि ज्यान को ढखक कर उसे मोहित कर लेता है इसलिए हे भरतवंशियों में श्रेष्ट अर्जुन प्रारंभु में ही इंद्रियों को वश में करके इस पाप के महान पती काम का दमन करो और ज्यान कसा आत्म साक्षात कार के इस विनाश करता का वद करो करमेंद्या जड़ पदार्थों के अफिक्ष श्रिष्ट हैं मन इंद्रियों से बढ़कर है बुद्धी मन से भी उच्च है और वह आत्मा बुद्धी से भी बढ़कर है इस प्रकार है महा बाहु अर्जुन अपने आपको भौतिक इंद्रियों मन तता बुद्धी से परे प्थी तो